नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। तो गाइस आज से अपन जो pashu prichar की भर्ती है उसके लिए जो दैनिक Science का टॉपिक दे रखा है उसके बारे में अपन आज से क्वेश्चन शुरू करने वाले हैं। और गाइस ये क्वेश्चन इस प्रकार से होने वाले हैं, जैसे यहाँ पर जो अधीनस्थ बोर्ड है वो पहले जितने भी एग्जाम्स लिए उनमें जितने भी Science के क्वेश्चंस आए हैं और उनके आधार पर नए क्वेश्चंस बनते हैं या फिर उनके आसपास जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सभी इन वीडियोज के अंदर आपको दे दिए जाएंगे। तो आप ध्यान से लगा के पढ़ेगा अच्छे से, आपको हर एक डाउट वो क्लियर कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस बिना किसी देरी के। तो आज का अपना पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कारण से आग के सामने बैठे व्यक्ति को गर्मी प्राप्त होती है? ऑप्शन है प्रवाहकत्व, कन्वेक्शन, विकिरण या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, विकिरण के द्वारा एक आग के पास बैठे व्यक्ति को गर्मी प्राप्त होती है। गाइज अगर जहां पर टच नहीं होती है ना कोई चीज, मतलब जैसे सूर्य है, सूर्य से कोई किरणें निकल कर पृथ्वी तक आती है, हमारी बॉडी पर गिरती है, तो वो भी एक प्रकार से विकिरण से ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक रंग कौन से होते हैं? ऑप्शन ए है सफेद, काला, नीला। ऑप्शन बी है लाल, पीला, नीला। ऑप्शन सी है लाल, नारंगी, नीला या ऑप्शन डी है लाल, हरा, नीला। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, प्राथमिक रंग वो लाल, हरा और नीला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से आयोडीन के अच्छे स्रोत हैं। ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, बीज, ताजी सब्जियां और फल या ऑप्शन डी है समुद्री भोजन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, समुद्री भोजन वो आयोडीन के सबसे अच्छे स्रोत होते हैं। याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? ऑप्शन है रतौंधी, सूखा रोग, पाजी या बाल झड़ना। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, vitamin A की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है। गाइस रतौंधी रोग क्या होता है? तो आंखों का ये एक प्रकार का रोग होता है, मतलब इसमें रात के समय वो कम दिखाई देने लग जाता है। तो ये एक प्रकार का विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात में पौधे कौन सी गैस ग्रहण करते हैं और कौन सी गैस छोड़ते हैं? ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड और सॉरी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। ऑप्शन बी है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। ऑप्शन सी है ऑक्सीजन और कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड या ऑप्शन डी है कार्बन मोनोऑक्साइड और ऑक्सीजन।
तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रात में पौधे ऑक्सीजन गैस तो लेते हैं ना, और जो छोड़ने वाली गैस वो होती है कौन सी, कार्बन डाइऑक्साइड। और गाइस दिन के समय ना ये उल्टा होता है, मतलब दिन के समय पौधे वो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन गैस छोड़ते हैं, तभी अपन लोग सांस लेते हैं। इसलिए कई बार कहा जाता है ना कि रात को पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए, क्यों? क्योंकि वो इसी का कारण है, क्योंकि पौधे वो रात को कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का पावर हाउस यानी कि शक्ति गृह कहा जाता है। ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया, पुटिकाओं, फेफड़े या यकृत। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सूखी बर्फ क्या है? ऑप्शन है ठोस ऑक्सीजन, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस हाइड्रोजन या ठोस नाइट्रोजन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सूखी बर्फ और ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। और इसका सूत्र क्या होता है? तो डी टू ओ। काफी इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, बहुत बार इस क्वेश्चन को पूछा गया है। डी टू ओ इसका सूत्र भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लोएम ऊतक पाया जाता है। ऑप्शन है यकृत में, नाल में, पौधों में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, फ्लोएम ऊतक वो पौधों में पाया जाता है। गाइस वैसे तो पौधों में दो प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं, एक तो जलोएम और एक कौन सा फ्लोएम। फ्लोएम के द्वारा जो खनिज लवण है या फिर जो भी भोजन है वो पौधों तक पहुंचता है, किसके द्वारा? फ्लोएम के द्वारा। और गाइस जो जल वगैरह है, जल वगैरह वो जाइलम के द्वारा पहुंचता है। तो आपको ध्यान रखना है फ्लोएम और जाइलम ऊतक दोनों ही पौधों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के वायुमंडल का प्रमुख घटक है। ऑप्शन ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन या नाइट्रोजन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, नाइट्रोजन वो पृथ्वी के वायुमंडल का प्रमुख घटक है। क्यों? क्योंकि ये वायुमंडल में लगभग अठहत्तर प्रतिशत पाई जाती है। और उसके बाद में बात करें तो ऑक्सीजन है वो लगभग इक्कीस प्रतिशत और उसके बाद में C O two zero point zero तीन प्रतिशत तक पाई जाती है। कौन सी? C O two. Next question है, निम्नलिखित में से न्यूट्रॉन की खोज की थी। ऑप्शन Einstein, James Chadwick, F W Aston या रदरफोर्ड। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूट्रॉन की खोज वो जेम्स चैडविक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया रोग किसके कारण होता है? ऑप्शन है प्रियोन, प्लाज्मोडियम, वायरस या जीवाणु। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मलेरिया रोग वो प्लाज्मोडियम के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का सबसे बड़ा उत्सर्जी अंग कौन सा है? ऑप्शन है फेफड़े, त्वचा, यकृत या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
शरीर का सबसे बड़ा उत्सर्जी अंग वो त्वचा होता है। कैसे आप सभी लोग देखते होंगे कि जो आपकी बॉडी से वो पसीना निकलता है, क्या पसीना, पसीना निकलता है तो सबसे ज्यादा जो उत्सर्जी अंग वो बॉडी का जो त्वचा है वो ही होता है, इसलिए ये आपको जरूर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मानव रक्त का सामान्य पीएच मान कितना होता है? पीएच का मतलब क्या होता है, पहले तो आपको यह पता होना चाहिए। तो पीएच का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन। क्या? Power of hydrogen. तो ऑप्शन है पाँच पॉइंट चार पीएच, सात पीएच, सात पॉइंट चार पीएच या आठ पॉइंट चार पीएच। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मानव रक्त का सामान्य पीएच मान सात पॉइंट चार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह संरचना जो जंतु कोशिकाओं में अनुपस्थित होती है। ऑप्शन है कोशिका भित्ति, नाभिक, तारक केंद्र या माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जंतु कोशिका में जो कोशिका भित्ति है वो अनुपस्थित होती है, जबकि कोशिका भित्ति वो किसमें पाई जाती है? तो जो कोशिका भित्ति है वो पादप कोशिका में, किसमें? पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है। कोशिका भित्ति है वो जंतु कोशिका में अनुपस्थित होती है, आपको खास ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है? ऑप्शन है प्रोटोजोआ, जीवाणु, कवक या वायरस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पेनिसिलिन वो कवक से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए संरचना का वर्णन सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है Louis Pasteur, Robert Koch, Watson और क्रिक या केरलस नियसस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो डीएनए की संरचना है यानी कि जो डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल है वो किसने दिया था? तो वो वाटसन और क्रिक ने दिया था। ये आपको खास ध्यान रखना है, काफी बार इस क्वेश्चन को पूछा गया है कि डीएनए की संरचना का वर्णन किसने किया था, किसने? वाटसन और क्रिक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन का पूरी तरह से पाचन कहाँ पर होता है? ऑप्शन है छोटी आंत, बड़ी आंत, पेट या यकृत। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भोजन का पूरी तरह से पाचन यानी कि भोजन का वास्तविक पाचन वो छोटी आंत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अधात्विक तत्व कमरे के तापमान पर तरल होता है? ऑप्शन है ब्रोमीन, कैल्शियम, क्लोरीन या फास्फोरस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रोमीन तत्व वो एक प्रकार की अधात्विक है जो कि कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज के लिए टीका किसके द्वारा विकसित किया गया था?
ऑप्शन है रो, Robert Mike, Robert Brown, Louis Pasteur या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रेबीज के टीके का आविष्कार लुइस पास्चर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो वह कितने रंगों में विभक्त हो जाता है? ऑप्शन है पाँच, छः, सात या आठ। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जब एक प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो वह सात रंगों में विभक्त हो जाता है। इसका मतलब विबग्योर, जी ओ you are, VIBGYOR, एक दो तीन सात रंग हो गए ना, तो ये वाले सात रंग होते हैं इसमें विबग्योर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सीएनजी का मतलब है? ऑप्शन है परिवर्तित प्राकृतिक गैस, उत्पादित प्राकृतिक गैस, संचालित प्राकृतिक गैस या संपीड़ित प्राकृतिक गैस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सीएनजी का मतलब होता है संपीड़ित प्राकृतिक गैस, यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस वो सीएनजी का फुल फॉर्म होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। बाकी दोस्तों आप सभी को टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर pashuprichar भर्ती संबंधित जो भी मटेरियल आपको अवेलेबल करवाया जा रहा है तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करके उनका अध्ययन भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन जरूर ऑन कर ले, क्योंकि दोस्तों जो भी वीडियो वो इसी के ऊपर अपलोड की जाएगी टेलीग्राम पर, इन वीडियोज़ की लिंक अब नहीं डाली जाएगी, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारा मटेरियल डाला जाता है, तो जो काम काम की चीज़ है, मतलब पढ़ने की चीज़ है, जैसे पीडीएफ वगैरह वो ही डाली जाएगी। बाकी आपको वीडियोज़ की जो लिंक वो यहाँ यूट्यूब के ऊपर यूट्यूब के ऊपर ही आकर देखनी होगी, तो आप बेल आइकन को ज़रूर ऑन करके रखें। ओके, धन्यवाद।